नमस्कार दोस्तों, लोग ये जानना चाहते हैं कि mamta banerjee बहकी बहकी बातें क्यों कर रही हैं। वो ये मांग क्यों कर रही हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ और मानव अधिकार आयोग और इससे जुड़ी हुई संस्थाएं जो नागरिकता संशोधन कानून है और राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर है, उससे जुड़े हुए मसलों पर जनमत संग्रह कराएं और राजनीतिक दल और धार्मिक संगठन इनसे अलग रहें। तो उन लोगों को मैं यही कहूँगा कि क्या mamta banerjee पहली बार बहकी बहकी बातें कर रही हैं या इस तरह की बातें कर रही हैं? आप उनका पूरा रिकॉर्ड उठा करके देख लीजिए, वो तो हमेशा इसी तरह की बातें करती हैं और वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए वो किसी भी हद तक जाती हैं, जा सकती हैं। जो दुर्गा पूजा के लिए भी तमाम तरह की पाबंदियां आयात कर दे और लोगों को दुर्गा पूजा के लिए भी कोर्ट जाना पड़े, उस स्टेट की चीफ़ मिनिस्टर से आप और क्या अपेक्षा करेंगे? पिछले तीन चार दिन में हमने देखा है, जब से नागरिकता संशोधन कानून पारित हुआ है और राष्ट्रपति की उस पर मोहर लगी है और अलग-अलग क्षेत्रों में जो विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, पश्चिम बंगाल में शायद वो देश की अकेली मुख्यमंत्री हैं जो प्रदर्शनों का नेतृत्व कर रही हैं। तीन दिन तक उन्होंने अलग-अलग क्षेत्रों में रैलियां निकाली और ख़ुद प्रदर्शन का नेतृत्व किया। एक संवैधानिक पद पर होते हुए क्या किसी मुख्यमंत्री को इस तरह का आचरण शोभा देता है? क्या इस तरह की बयानबाजी शोभा देती है कि संयुक्त राष्ट्र संघ या मानवाधिकार से जुड़े हुए संगठन इन दोनों चीज़ों पर, CAA पर भी और NRC पर भी भारत में आकर के जनमत संग्रह कराएं? क्या ये कानून सम्मत है? क्या भारत का संविधान, भारत की संसद, भारत का सुप्रीम कोर्ट और सरकार संयुक्त राष्ट्र संघ को या किसी संगठन को जनमत संग्रह कराने की इजाज़त देंगे? वो किस तरह का वातावरण इस देश में पैदा करना चाहती हैं और किस तरह की परिपाटी बनाना चाहती हैं? mamta banerjee ने बहुत आपत्तिजनक और उत्तेजक बातें पिछले कुछ दिनों में कही हैं। उन्होंने कहा है कि amit shah या मोदी पश्चिम बंगाल में CAA यानी नागरिकता संशोधन कानून को लागू करके दिखाएं।
और उन्होंने इसके खिलाफ सरकारी खर्चे पर सड़कों पर पोस्टर बैनर लगाए हैं, जिसमें साफ तौर पर यह लिखा गया है CAA NRC no. और राज्यपाल जगदीप धनखड़ को कड़ा रुख अपनाना पड़ा। उन्होंने mamta banerjee के कुछ बयानों को आपत्तिजनक, असंवैधानिक बताते हुए ये कहा कि वो इन बयानों को वापस लें और सरकारी खर्चे पर जो वो केंद्रीय कानून का विरोध करने वाले पोस्टर बैनर सड़कों पर लगवा रही हैं उनको तुरंत उतरवाएं। लेकिन इसके बावजूद mamta banerjee उसी तरह की बयानबाजी, उसी तरह की चुनौती और आपत्तिजनक शब्दों का प्रयोग करती जा रही हैं। उन पर कोई किसी तरह की रोक टोक नहीं है और राज्यपाल के दिशा निर्देश भी पूरी तरीके से निष्प्रभावी दिखाई दे रहे हैं। mamta banerjee ने ये भी कहा है कि क्या भारतीय जनता पार्टी हमारे पूर्वजों से उनके जन्म के प्रमाण पत्र मांगेगी? क्या भारतीय जनता पार्टी के नेता भी अपने पूर्वजों के प्रमाण पत्र पेश करेंगे? उन्होंने लोगों की भावनाओं को कैश करने के लिए ये भी कहा कि बीजेपी हमारे पूर्वजों का अपमान कर रही है। यानी वो पूरी तरीके से अप्रैल मई 2021 में होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारी अभी से कर रही हैं और एक तरीके से उन्होंने पालेबंदी और मोर्चाबंदी अभी से कर ली है। आप जानते हैं कि mamta banerjee मोदी और शाह दोनों के खिलाफ ही किस तरह की बयानबाजी करती रही हैं और ख़ास तौर से लोकसभा चुनाव और उससे पहले से ही किस तरह से उनकी सरकार ने amit shah की भी और मोदी की भी रैलियां रोकने के लिए, उनके जनसंपर्क रोकने के लिए कैसे कैसे उपाय किए थे। तब भी भारतीय जनता पार्टी को कोर्ट का सहारा लेना पड़ा था। ऐसे कई अवसर आए थे जब amit shah के हेलीकॉप्टर्स को उतरने की इजाज़त नहीं मिली थी, उनको रैलियां करने की इजाज़त नहीं मिली थी। कानून और व्यवस्था और गड़बड़ी की आशंका बताकर उनकी रैलियों को, उनके जुलूस को, उनके जनसंपर्क को रद्द कर दिया गया था और बहुत बड़े पैमाने पर वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी और तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के बीच संघर्ष होते रहे हैं। बहुत सारे बीजेपी के कार्यकर्ता और नेता अलग-अलग जगहों पर हिंसा का शिकार हुए हैं, बहुत सारे लोग मारे भी गए हैं। mamta banerjee लोकसभा चुनाव में अधिकांश सीटें जीतने का सपना देख रही थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने वहां पर उनके उस सपने को एक तरीके से ध्वस्त कर दिया। भाजपा 18 सीटें जीती और mamta banerjee की पार्टी जो 35 से 40 सीटें जीतने का सपना देख रही थी, वो 22 पर अटक करके रह गई। जिस तरीके से पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ बढ़ रहा है, तृणमूल कांग्रेस का ग्राफ गिर रहा है, लेफ्ट वहाँ लगभग समाप्ति की ओर है और कांग्रेस भी कुछ एरिया में सिमट करके रह गई है, उससे mamta banerjee की बौखलाहट बढ़ती जा रही है। कई अवसरों पर वो आपा खोती हुई दिखाई दी हैं। हाल फिलहाल में राज्यपाल जगदीप धनखड़ के साथ भी उनकी तनातनी कई अवसरों पर देखने को मिली है। संविधान दिवस पर भी दोनों के मतभेद खुल कर के सामने आ गए। इसके अलावा बीच में जब राज्यपाल विधानसभा गए तो उनके लिए गेट नहीं खोले गए और राज्यपाल को वहाँ धरने पर बैठना पड़ा। आपको याद होगा जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी दूसरी सरकार के शपथ ग्रहण समारोह की तैयारी कर रहे थे तो उन्होंने अलग अलग मुख्यमंत्रियों को निमंत्रण पत्र भेजे थे। mamta banerjee को भी शपथ समारोह में भाग लेने के लिए निमंत्रण पत्र भेजा था और mamta banerjee ने वो निमंत्रण पत्र स्वीकार भी कर लिया था। लेकिन जब उनको पता लगा कि मोदी सरकार ने पश्चिम बंगाल के उन भाजपा परिवारों को भी आमंत्रित किया है जिनके परिजन टीएमसी के साथ संघर्ष में मारे गए थे या हताहत हुए थे, तो उन्होंने शपथ ग्रहण समारोह में आने का इरादा त्याग दिया। करीब साढ़े तीन महीने पहले सितंबर में अचानक दिल्ली पहुंचकर उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री amit shah से मुलाकात करके सभी सियासी जानकारों को चौंकाया था। तब उन्होंने कहा था कि वो पश्चिम बंगाल की कुछ मांगों को लेकर के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री से मिली हैं और इसे एक शिष्टाचार मुलाकात ही माना जाए, और वास्तव में वो एक शिष्टाचार मुलाकात ही सिद्ध हुई, क्योंकि केंद्र सरकार जितने भी अहम फैसले ले रही है उन सब का mamta banerjee खुल करके विरोध कर रही है। और भाजपा सरकार द्वारा लिए जा रहे फैसलों और पश्चिम बंगाल में उसके बढ़ते हुए ग्राफ से वो कितनी परेशान हैं, उनके बयानों से और उनके एक्शन से साफ महसूस किया जा सकता है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें और अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत।